और अरुणिता का Terii Umeed सॉन्ग आया है। सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे मैं जो himeshreshmmiya को क्रिटिसाइज़ करने वाले थे कुछ लोग, उनको एक जवाब देना है मुझे। बहुत से लोगों के, कुछ लोगों के एक्चुअली जो हेटर्स है उनके कमेंट मैंने देखे, वो लोग बोलते हैं कि himeshreshmmiya अपने जो मेलोडीज़ वाला यूट्यूब चैनल है वो फेमस करने के लिए ऐसे लोगों को चांसेस दे रहा है, सब मतलब इन लोगों को, यंग वालों को, और सिंपथी पाने की कोशिश कर रहा है। सबसे पहले तो उन गधों को मैं बोलना चाहूँगा कि भाई करण जौहर जैसे नीच लोग जो बॉलीवुड में खड़े हैं, जो कभी नेपोटिज्म वालों को ही हमेशा आगे आने देते हैं और टैलेंटेड लोगों को हमेशा पीछे रखते हैं। तो अगर कोई बंदा अगर सच में अच्छी जगह, सच अच्छी इज्जत के साथ अगर कुछ काम कर रहा है तो उसको क्यों करने नहीं देते हो भाई? क्या तुम लोगों को लेना देना है कि कुछ भी तुम ब्लेम करोगे भाई? वो बंदे ने इंडियन आइडल के हो या फिर अदर्स लोग में, ये तो अभी की बात है, लेकिन पहले भी उसने बहुत से लोगों को लाने की कोशिश की, उसमें उसके यूट्यूब चैनल का कोई लेना देना नहीं था भाइयों, उसने हेल्प की है भाई। हम लोग मतलब बड़े कहते हैं ना कि जो यहाँ पे काम करते हैं वो लोग, जो मेहनत करते हैं उन लोगों को आगे लाने की कोशिश कर रहा है, तो गलत क्या कर रहा है बंदा यार? मतलब किसी को भी क्रिटिसाइज़ करने थोड़ा सोचो यार, बेवजह कुछ भी तो मत बोला करो। बात करते हैं इस सॉन्ग की भाई दोस्तों, मैं एक बात कहूँगा, जो मेलोडीज़ के जो सब जो चार पांच सिंगर्स के अभी तक सॉन्ग आए, शायद दगा था, इससे पहले भी जो चार पांच सॉन्ग आए मैंने सारे सुने, सारे के रिव्यूज़ दिए। इस सॉन्ग की भी बात करें तो म्यूज़िक ऑब्वियसली हिमेश का ही है, और अगर बात करें तो भाई इन दोनों ने जितना बढ़िया गाया है ना, एक मेलोडियस जो वॉइस है और एक जो टैलेंट है ना इन लोगों में, बहुत ही अंडररेटेड टैलेंट है यार। ऐसे लोगों को ना सच में मूवीज़ में सिंगिंग प्लेबैक सिंगर का ये मिलना चाहिए। ये मैं कहना चाहता हूँ कि मैंने देखे यार, चाहे कितने भी इंडियन आइडल लोग बने या कितना भी कुछ बने, हमें सिंगर में तो वही दिखते हैं ना जो हीरोज़ को पसंद आने वाले सिंगर रहते हैं, ऐसा ही तो दिखता है। हमने कब देखे, हमने ज़्यादा लोग कि इंडियन आइडल वाला बंदा आज इतना बन गया है। हाँ, Arijit Singh I guess Indian Idol में आया था, जीता भी नहीं था, छः नंबर पे आया था, तो भी वो आज बना है। तो लेकिन ऐसे कितने अरिजीत सिंह हमने देखे, बाद में कहाँ कोई देखे ज़्यादा लोग। बुरा ये लगता है कि इन लोगों को अभी भी प्लेटफॉर्म ज़रूर मिला है, लेकिन इनको आगे मिलेगा या नहीं पता नहीं। तो मैं यही कहूँगा हिमेश जैसों से कि ऐसे लोगों को रखो यार अपने पास, मतलब इनको बनाओ, या जैसे अब कोई मूवी आती है, कुछ आता है, तो इनको अपने तरफ रखो ताकि इनको भी कोई प्लेटफॉर्म मिले। अब ऐसों को प्लेटफॉर्म दे रहा है और तुम लोग कुछ ना कुछ हेटर्स ऐसे बोल रहे, कमेंट देख के बहुत बुरा लगा। सॉन्ग मुझे, मैं ज़रूर कहूँगा, जैसा कि मैंने कहा कि मेलोडियस वॉइस है, सच कहूँ तो टैलेंट है लोगों में और वो डिज़र्व करते हैं उनको प्रेज करना। बहुत बढ़िया सॉन्ग गाया इन लोगों ने, म्यूज़िक डेफिनेटली हिमेश का था, अच्छा लगा, लेकिन इन दोनों की सिंगिंग की मैं ज़्यादा तारीफ़ करूँगा। मुझे बहुत बढ़िया पसंद आया ये सॉन्ग और फीलिंग आती है भाई सुनने के बाद, एक सुनने का मन करता है बार बार। आपको कैसा लगा ज़रूर कमेंट बॉक्स।